महिला एवं बाल विकास विभाग से संबंधित 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे जो आने वाला आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। जो लोग महिला पर्यवेक्षक की तैयारी कर रहे हैं उनमें से एक सिलेबस आपका महिला एवं बाल विकास विभाग, जिसमें से चार, तीन से चार नंबर के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। पहली बार आए तो चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। देखिए पहला प्रश्न है आपके सामने, इनमें से कौन सा पोषक तत्व अधिक ऊर्जा प्रदान करता है? तो देखिए ऐसा कौन सा पोषक तत्व है जो अधिक ऊर्जा प्रदान करता है? Option A gram carbohydrate, option B gram वसा, ऑप्शन सी ग्राम प्रोटीन या एक ग्राम विटामिन ए। तो इसका आंसर आपका बी होगा, एक ग्राम वसा। महिला एवं बाल विकास विकास से संबंधित टोटल 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे, इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आई सी डी एस योजना के घटक कौन से हैं? तो देखिए इसका पूरक पोषण, प्रतिरक्षीकरण, स्वास्थ्य जांच, ये तीनों ही हैं जो आपका आई सी डी एस से संबंधित है। आई सी एम आर 2010 के अनुसार एक माइक्रोग्राम है ना, एक माइक्रोग्राम बी कैरोटीन रूपांतरण के बाद के बराबर होगा, तो इसका आठ यू जी रेटिनॉल, ठीक है। कपोत वक्ष पिजन चेस्ट किस न्यूनतम रोग का लक्षण है? तो ये आपका रिकेट्स है ना, रिकेट्स आएगा। कौन से कमी के कारण होता है आप लोग कमेंट करके बताइएगा। विटामिन सी का समृद्ध स्रोत है, तो विटामिन सी सबसे ज़्यादा किस में मिलता है? तो आपका आ जाएगा संतरा, ठीक है, खट्टे पदार्थ जैसे संतरा हो गया, नींबू हो गया, वहाँ से आपका बिल्कुल बेनिफिट मिलेगा विटामिन सी के लिए। तो इसके लिए सबसे ताज़ा फल आवश्यकता होता है, तो इसका आंसर ए होगा, ठीक है। तो आई सी एम आर 2010 के अनुसार नवजात शिशुओं के जीरो से छः माह के प्रतिदिन आवश्यक किलो या कैलोरी किलोग्राम शरीर की भार होती है 92 किलोग्राम के जी, ठीक है। सातवां क्वेश्चन है कि जीवाणु की वृद्धि और बहुगुणन में सहायता के लिए इनमें से किसकी आवश्यकता होती है? तो जल, खाद्य पदार्थ, उपयुक्त तापमान, ये तीनों ही आवश्यकता होती है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा डी, ठीक है। ऐसे ही डेली लेटेस्ट चैनल देखने के लिए लेटेस्ट वीडियो अपलोड जो हम करते हैं ना, डेली लेटेस्ट अपडेट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करते हुए चलिएगा, ठीक है। और आप सभी कमेंट करके बताइएगा कि और आप लोग किस एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, है ना। तो यहाँ पर महिला पर्यवेक्षक में बाल विकास से संबंधित योजनाओं से टोटल 50 एम सी क्यू देखेंगे, काफ़ी महत्वपूर्ण है, 3 से 4 नंबर प्रश्न पूछ सकता है। दस्त के उपचार के सर्वाधिक महत्वपूर्ण भाग कौन सा है? यदि संभव हो तो निर्जलीकरण होने की रोकथाम करना चाहिए, यदि निर्जलीकरण हो जाए तो उसे तेजी से उपचार करना चाहिए, बच्चे का पेट भरना चाहिए, उपरोक्त सभी होगा, इसका आंसर डी होगा, ठीक है। प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण के कारण होने वाला रोग कौन सा है? क्वासकोर, ठीक है, क्वासकोर आएगा। और ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्ट यानी कि ओ आर एस घोल चिकित्सा का उपयोग किया जाता है, किसके लिए किया जाता है? दस्त के लिए किया जाता है, आप सभी को मालूम होगा। ओ आर एस का जो घोल होता है ना, दस्त के लिए किया जाता है। और आप लोग सभी कमेंट करके बताइएगा कि ये आपका जो है मोटापा किसके कारण होता है, ठीक है, मोटापा किसके कारण होता है कमेंट करके बताइएगा। ओ आर एस का मतलब होता है ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्ट, ठीक है।
डेंगू बुखार तेजी से फैलने की संभावना वाला एक विषाणुजन्य रोग है। यह किसके द्वारा संचालित होता है? तो एडिस मच्छरों के द्वारा, है ना। कौन सा? एडिस मच्छरों के द्वारा, ठीक। पोलियो विषाणु शरीर में माध्यम में प्रवेश करता है। जो पोलियो विषाणु होता है ना, संक्रमित भोजन और जल के माध्यम से होता है, ठीक है। तो कुत्ते की काटने से कौन सी बीमारी होती है या कुत्ते के काटने से कौन सा रोग होता है, आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। इनमें से कौन सा गर्भावस्था की समस्या नहीं है? तो दांत सड़ना गर्भावस्था की समस्या नहीं, क्योंकि गर्भावस्था में आपको उल्टियाँ होती है, कब्ज है, एडिमा यानी कि तरल एकत्र होने से सूजन होता है, ठीक है। लेकिन जो दांत का सड़ना होता है वो गर्भावस्था में नहीं होता, ठीक है। क्रेटिनता यानी कि जड़ जड़वा मानवता एक विकार है जो किशोरावस्था और गर्भावस्था में कमी से पीड़ित रही माता से जन्मे बच्चों को होता है। तो यह है आपका आयोडीन। आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है आप लोग कमेंट करके बताइएगा। जिनको मालूम है, जो लोग तैयारी कर रहे हैं ना, तो तैयारी करने वाली बात ही नहीं पैदा होता यहाँ पर। मतलब ये जो है ना एग्जाम में पूछता ही है, चाहे रेलवे हो बैंक हो, इस ये एग्जाम में पूछता है, है ना। तो महिला पर्यवेक्षक के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आयोडीन किसके कारण होता है, कौन सी कमी के रोग के कारण हो सकता है, आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। समेकित बाल विकास योजनाओं में इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज यानी कि आईसीडीएस का आरंभ हुआ था तो 2 अक्टूबर 1975 में। 2 अक्टूबर कब हुआ था? 1975 में, ठीक है। ट्यूबरकुलोसिस एक संक्रामक रोग है जो से होता है, किससे होता है? बेसिलस माइकोबैक्टीरियम से होता है। किससे होता है? बेसिलस माइकोबैक्टीरियम से, ठीक है। गर्भावस्था के दौरान माता और गर्भस्थ शिशु के बीच पोषक तत्वों के बीच में जो ऑक्सीजन होता है ना आपका अवशिष्ट, वो किस पदार्थों के विनिमय के लिए उत्तरदायी होता है? तो गर्भनाल के लिए, ठीक है। गर्भनाल उसे इंग्लिश में क्या कहा जाता है? प्लेसेंटा कहा जाता है, ठीक है। अब देखते हैं कि आईसीएमआर 2010 के अनुसार गर्भवती महिला के लिए आवश्यक अतिरिक्त कैलोरी और प्रोटीन की मात्राएं क्रमशः होती है तो 350 से 272 ग्राम, है ना, ये आपका आ जाएगा। अब हड्डियों में पाए जाने वाले मुख्य खनिज होते हैं, तो हड्डियों में क्या क्या पाया जाता है? पहला कैल्शियम, फास्फेट, मैग्नीशियम, ये तीनों आपके ऑप्शन में दिख रहा होगा, यहाँ पर कहीं पे देख रहा होगा कैल्शियम दिख रहा है, है ना। उसके बाद मैग्नीशियम नहीं है यहाँ पर, जहाँ पर अब मैग्नीशियम ये वाला आ गया, ये भी नहीं है, तो कैल्शियम, फास्फेट और मैग्नीशियम तीनों ही दिखाई दे रहा है ना, मतलब इसका आंसर हो जाएगा डी। सामान्य रूप से पोषित बच्चे की छाती के दौरान उसके सिर से अधिक तेजी से क्या बढ़ती है? जीवन के द्वितीय तृतीय वर्ष, ठीक है। गर्भावस्था से माता में आयोडीन की कमी के कारण हो कौन सा रोग होता है? तो इन्हें क्रेणिता यानी कि जड़ मानवता मनोविज्ञान यानी साइकोमोटर, ठीक है, साइकोमोटर यानी कि विकास का। एलाइजा एक परीक्षण के लिए और कौन सा एलाइजा का पता लगाने के लिए एड्स, एड्स मतलब एड्स किसके कारण होता है, आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। वह विकार जिसमें व्यक्ति बार बार या लंबे समय तक अपोषक तत्व जैसे प्लास्टर, चारकोल, मिट्टी, राख आदि को खाता है, आ जाएगा पाइका। पाइका होता क्या है ये आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है, पाइका होता क्या है।
इनमें से कौन सा एक मोनोसेकेराइड नहीं है? तो देखिए मोनोसेकेराइड ग्लूकोज, गैलेक्टोज और फ्रक्टोज ये तीनों ही है, जबकि लैक्टोज क्या है, मोनोसेकेराइड नहीं है। तो क्या चीज़ है आप लोग कमेंट करके बताएं, ठीक है। आई सी डी एस के एक से पाँच वर्ष के आयु के वर्ग बच्चों को हर पर विटामिन ए के घोल, ये जो आप देख रहे हैं ना I L U मुख्य द्वारा दी जाती है, तो मात्र छः महीने के द्वारा, ठीक है, छः महीने के द्वारा दी जाती है। बेरी बेरी रोग किसके कारण होता है? थायमिन के कारण होता है, ठीक है। बेरी बेरी जो न्यूनतम होता है ना, थायमिन। भारत में गर्भावस्था के दौरान सुझावित भार की वृद्धि होती है ग्यारह से तेरह किलोग्राम, ठीक है। इनमें से किसकी रोकथाम एंटीबायोटिक द्वारा नहीं की जा सकती? तो ये खसरा जो है आपका एंटीबायोटिक द्वारा नहीं की जा सकती, जबकि टिटनेस, कुष्ठ रोग ये सब है, जैसे सब एंटीबायोटिक से कम किया जा सकता है, लेकिन खसरा ऐसा चीज़ है जिसको एंटीबायोटिक द्वारा रोकथाम नहीं किया जा सकता, ठीक है। इन्फ्लुएंजा अल्पावधि का एक तीक्ष्ण संक्रामक है जो संपर्क सांस और अंदर लिए जाने के द्वारा एक व्यक्ति के दूसरे में फैलता है, आपका होगा विषाणु, ठीक है। का का अर्थ निषेचन से लेकर आंतरिक भ्रूण के विकास के लिए होता है। गर्भाशय में रोपण की प्रक्रिया पूरी हो जाती है जननिक अवस्था में, ठीक है, जननिक अवस्था में। इनमें कौन सा मेरास्म यानी कि सूखा रोग का एक लक्षण नहीं है? तो चंद्रमुख, ठीक है। अब देखते हैं डीपीटी वैक्सीन का उपयोग की रोकथाम के लिए किया जाता है। कौन सा डीपीटी किसके लिए आता है? डिप्थीरिया, काली खांसी और टिटनेस के लिए, ठीक है। अब देखते हैं कि यहाँ पर इनमें कौन सा जोड़ा गलत है। तो रेबीज किससे होता है? कुत्ता काटने से, बिल्कुल सही है। फ्लेक चूहा से होता है, फीता कृमि शुगर से होता है, पोलियो बंदर से नहीं होता। इसका आंसर डी होगा। नेक्स्ट है, स्तनपान करा रही महिलाओं को औसत दैनिक दुग्ध उत्पादन होता है 650 मिली, ठीक है। स्वस्थ बच्चे का जो भार आयु तक उसके जन्म के समय का भार का दोगुना होता है छः माह। विटामिन डी की रोकथाम करता है, कौन कौन करता है? रिकेट्स, अस्थि मृदुता का मतलब होता है ऑस्टियोमलेशिया, ठीक है, ऑस्टियोपोरोसिस उपयुक्त सभी। प्रति एक हजार सजीव जन्म पर जीवन के प्रथम वर्ष में मरने वाले शिशुओं की संख्या को कहा जाता है नवजात मृत्यु दर कहा जाता है, ठीक है। कौन सा वर्गीकरण कुपोषण के प्रकार और अवधि के पहचान करता है? तो वाटरलो वर्गीकरण, वाटरलो वर्गीकरण। गर्भावस्था के दौरान आवश्यक अतिरिक्त प्रोटीन के लिए कौन सा है? तो आपका आ जाएगा सभी, क्योंकि ये सभी उनके लिए आवश्यक है। आईसीडीएस योजना के लिए लाभार्थी कौन कौन है? तो जीरो छः वर्ष के आयु के बच्चे, गर्भवती महिलाएं, स्तनपान करा रही महिलाएं, बाकी कोई शामिल नहीं हो सकता ना, तो इसका आंसर तीनों ही होगा। गर्भावस्था के दौरान उपयुक्त ऊर्जा की आवश्यकता बढ़ जाती है, क्योंकि अतिरिक्त ऊर्जा के लिए क्या चाहिए? गर्भस्थ शिशु की वृद्धि एवं शारीरिक गतिविधि, गर्भनाल की वृद्धि, माता के शरीर में वृद्धि, है ना। तो ये इसका आंसर भी आपका हो जाएगा डी।
हैजा द्वारा, दस्त द्वारा कौन सा जीवाणु संक्रमण, ठीक है। शाकाहारी माता में कमी के होने के कारण संभावना अधिक होती है, क्या होती है? विटामिन बी बारह, ठीक। अब स्किन फोल्ड के कैलिपर्स की मोटाई नापते हैं, किससे नापते हैं? वसा, आपको मालूम होगा वसा के परत द्वारा, ठीक। टिटनेस का अभिलक्षण है, टिटनेस का क्या अभिलक्षण है? पेशियों में दृढ़ता एवं दर्दयुक्त ऐंठन, प्रायः जबड़े की पेशियों के कड़ेपन एवं दर्द की सुकुनता और उदर की पेशियों में दर्द, ठीक है। अब संस्थागत प्रदर्शनों के लिए इनमें से कौन सी वैक्सीन उनके समय में खुराक यानी कि 24 घंटे के अंदर के रूप में दी जाती है? हेपेटाइटिस, ठीक है। हेपेटाइटिस क्या होता है आप लोग बताइएगा। शुरुआती में दो से तीन दिनों के दौरान दूध ग्रंथियों से पतला एवं पीला तरल आता है जो सामान्य दूध से भिन्न होता है, उसे क्या कहते हैं? पीयूष कहते हैं, कोलोस्ट्रम, ठीक है। शुरुआती में जो दो से तीन दिन तक ना दूध की ग्रंथियों में पतला पतला पीला पीला तरल पदार्थ मतलब दूध निकलता है जो सामान्यतः दूध से भिन्न मतलब थोड़ा अलग दिखता है। दूध कैसा दिखता है? सफ़ेद दिखता है, जबकि पीयूष कैसा दिखता है? थोड़ा पीला टाइप का दिखता है, वो आपको कोलोस्ट्रम है, ठीक है। पच्चीस फरवरी दो हज़ार बारह को विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के वैश्विक सूची में निकाल दिया था, तो पोलियो महामारी वाले देश को निकाल दिया था, ठीक है। हरी पत्तेदार सब्जी और तेज ताज़े फल का स्रोत नहीं है तो आपका विटामिन, क्योंकि ए बी सी और आयरन सभी क्या विटामिन के स्रोत हैं। और कौन सा कार्यक्रम राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य अभियान के बाद दायरे में आता है? तो आयोडीन न्यूनतम विकास नियम अधिनियम, क्योंकि टोटल हमने आज पूरे पचास एम सी क्यू देखा है। बाल विकास विभाग से संबंधित योजनाएं, ठीक है। अगर आप डेली तैयारी करना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, अधिक से अधिक शेयर करें ताकि जो तैयारी कर रहे हैं महिला पर्यवेक्षक को यह वीडियो उस पर पहुंच पाए, ठीक है। तो मेरा परफॉर्मेंस आप सभी को कैसा लगा?